हाल ही में एक इंटरेस्टिंग स्टोरी हुई है। इंटरेस्टिंग स्टोरी ये है कि जर्मनी इटली को यूनाइटेड नेशंस के द्वारा स्थापित अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ले जा रहा है। ये अच्छा, ये ऐसी नहीं होता जैसे मान लीजिए कि आप और हम कभी एक दूसरे के साथ में लड़ाई लड़ लें और एक दूसरे को फिर धमकाएं कि बेटा तुमको तो मैं देख लूंगा, बोले कहां देखोगे, अब तो भैया मुलाकात कोर्ट में ही होगी। बिल्कुल कुछ ऐसे ही हुआ है। इटली और जर्मनी आपस में लड़ लिए हैं। आप पूछेंगे कब लड़ लिए? अभी तक तो हम रशिया जर्म हम रशिया और यूक्रेन पढ़ रहे थे, अचानक इटली और जर्मनी लड़ने की बात कहां से आ गई है? बताएंगे। बुद्धिमान लोग लाठी पत्थर लेकर लड़ाई नहीं लड़ते हैं, बुद्धि से लड़ाई लड़ते हैं और कहीं और जाके ही सुलझते हैं। ऐसी स्थिति में इटली और जर्मनी के आज की यह कहानी आपके लिए बहुत मायने रखती है, क्योंकि इसमें विश्व युद्ध सेकंड की यादें जुड़ी हैं। जब हम आपको यह तथ्य पढ़ाएं तो विश्व युद्ध सेकंड के थोड़े से अल्फाज भी आपके साथ साझा करेंगे, इसलिए सेशन को शेयर करने में आप कमी ना छोड़ें। इटली को जर्मनी घसीट करके हेग, नीदरलैंड के अंदर जो द हेग है वहां ले जा रहा है। क्यों ले जा रहा है? आरोप लगा रहा है जर्मनी इटली के ऊपर कि सर ये हमसे पैसे मांगता है। सवाल बना, अरे भैया किस बात के पैसे मांगते हो तुम यार? मतलब इटली से इटली से सवाल पूछा जा रहा है कि भाई तुम जर्मनी से किस बात के पैसे मांगते हो? इटली बोलता है कि सर इन्होंने ना सेकेंड world war में हमारे एक शहर के 244 लोग मारे थे। किसने मारे थे भाई? जर्मनी ने मारे थे सर। तो सेकेंड world war तो खत्म हो गया, जर्मनी हार गया। और सर हारे हुए देश के ऊपर पनिशमेंट होता है। पनिशमेंट के तौर पर जर्मनी को हमें युद्ध कंपनसेशन देना होगा। युद्ध कंपनसेशन में जर्मनी बोल रहा है कि भैया मैं अब तक बिलियंस ऑफ डॉलर दे चुका हूं, अब कितना और दूं? हालत तो यह है कि इटली की राजधानी रोम में जर्मनी की एक बिल्डिंग बनी हुई है। होता नहीं है जैसे भारत वाले कहीं जाके कोई जगह खरीद लिए, ऐसे ही जर्मनी की एक जगह रोम के अंदर है। 25 तारीख को उसकी नीलामी भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि इटली की कोर्ट का फैसला अगर इस प्रकार से आया कि जर्मनी से पैसा वसूलने के लिए जर्मनी की संपत्ति को कुर्क कर दिया जाए, तो साहब कहानी इंटरेस्टिंग होगी। आप में से जितने भी लोगों ने ये लाइन अभी सुनी ना, आपके दिमाग में एकदम यार ये क्या, आप तो एकदम हिस्ट्री में चले गए होंगे, यार ये कब की कहानी सुनाने वाले हैं सर। तो चलिए विश्व इतिहास की यात्रा कराते हैं। थोड़ा सा कमर की पेटी बांध लीजिए, क्योंकि वर्ल्ड वॉर आपके वर्ल्ड के इतिहास में, यानी कि हिस्ट्री जो अब आप पढ़ाई करते हैं तो वर्ल्ड हिस्ट्री आपके सिलेबस का बहुत महत्वपूर्ण विषय होता है। और वर्ल्ड हिस्ट्री जीएस पेपर वन के अंदर बहुत ज्यादा मायने रखती है। आपके सेशन में इस बारे में चर्चा की जाएगी। देखिए, हालांकि यह बात तय है कि आप सभी साथियों को विश्व युद्ध में बहुत इंटरेस्ट होता है और विश्व युद्ध के इस इंटरेस्ट को बरकरार रखने के लिए हम थोड़ी सी आपको एक कहानी सुना देते हैं विश्व युद्ध के संबंध में, ताकि आपको यह घटना अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है ना? चलिए, तो जनाब बात कुछ इस प्रकार से है, बात किस प्रकार से है तो ये तो सब जानते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध 1939 में लड़ना शुरू हुआ था और 1945 में खड़ा खत्म हुआ था। मैं विश्व युद्ध की पूरी कहानी तो आज के सेशन के शुरुआती प्रश्न में खत्म नहीं कर सकता, लेकिन हां इस सवाल से संबंधित जो जानकारी है वो बता देता हूं। जब सेकंड विश्व युद्ध शुरू हुआ तो शुरू क्यों हुआ था? क्योंकि फर्स्ट विश्व युद्ध जो था ना, वर्ल्ड वॉर, उसमें जर्मनी के जो लोग थे इनको लगा था कि यार हम लोग जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हारे तो हारने पर हमारे ऊपर जो पाबंदियां लगाई गई, जो पनिशमेंट हमको दिए गए वो बहुत ज्यादा थे, और हमारे हारने में और हमको ज्यादा पनिशमेंट दिलाने में जर्मनी में जो रहने वाले नाजी हैं, यहूदी, उनका बहुत बड़ा योगदान है। अच्छा, कुछ ऐसे समझिए, आज जैसे भारत है, इसमें बहुत सारे पंथ के लोग रहते हैं, धर्म को मानने वाले धर्मावलंबी रहते हैं। अगर भारत किसी युद्ध के अंदर कोई क्षति उठाए और आम जनता को यह लगने लगे कि किसी एक कम्युनिटी की वजह से भारत को युद्ध में नुकसान हुआ है, तो वो कम्युनिटी व्यवहारिक रूप से, वैचारिक रूप से उस दूसरी कम्युनिटी को अपना दुश्मन मान लेगी, और ऐसे में मेजोरिटी में जो कम्युनिटी है वो माइनॉरिटी की कम्युनिटी को अपना दुश्मन मान ले तो hitler जैसा नेता पैदा हो जाता। जर्मनी में हुआ था ऐसा। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब 1914 से 18 के बीच लड़ा गया, युद्ध के अंदर जब परिणाम निकला, जर्मनी को युद्ध का दोषी करार दिया गया, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दोषारोपण में जो जर्मनी को पनिशमेंट दिया गया वो बहुत बड़ा था। जर्मनी के जहां तहां जो भी संपत्ति थी वो सब विजित राष्ट्रों ने, जिसमें कि राष्ट्र हुआ करते थे फ्रांस, ब्रिटेन, यूएस, ये इन सब ने इनके हिस्से कब्जे में ले लिए, बहुत सारा धन इसका कब्जे में ले लिया और कहा कि तुम्हार, तुमको मतलब अब इतना पनिशमेंट देंगे कि तुम कभी खड़े नहीं हो पाओगे। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद में जर्मन्स को बहुत ही गंदा लगा कि यार हम युद्ध हार गए और हमको हारने पर जो नुकसान हुआ सो हुआ, और हमें पनिशमेंट के नाम पर इन लोगों ने करोड़ों रुपया हमसे मांग लिया है, अरबों रुपया हमसे मांग लिया है। जर्मनी ने 1918 से लेके उन्नीस सौ उनतालीस के बीच में जो उसको पनिशमेंट मिला वो उसने चुकाया कि भाई किसी ने कहा कि मेरा इतना करोड़ खर्च हो गया, ब्रिटेन ने कहा कि तुमको हराने में हमारा इतना नुकसान हुआ, तो जर्मनी ने पनिशमेंट की वो रकम चुराई चुकाई। फ्रांस ने कहा मेरा इतना नुकसान हुआ, जर्मनी का ये पकड़ो तुम्हारा पैसा।
लेकिन साहब इसी बीच में एक राजनेता, एक सैनिक जिसका नाम था अडोल्फ hitler, वो फर्स्ट world war के बाद में एक ऐसा नेता बनकर उभरा। उसने कहा जर्मन लोगों से कि यार तुम लोग ये नहीं सोच रहे हो कि तुम प्रथम विश्व युद्ध हारे क्यों थे। अच्छा, मैं पहले प्रश्न के अंदर इतनी ज्यादा भूमिका इसलिए बना रहा हूं क्योंकि दूसरा जो क्वेश्चन है ना आज का, वो भी इसी कहानी से जुड़ा हुआ है, इसलिए दो क्वेश्चन एक ही प्रकार के टेम्परामेंट पर चलेंगे, इसलिए ध्यान से सुने। तो बोले फिर एक बात बताओ, जर्मन से पूछा गया, बोले तुम लोगों को पता है, hitler ने पूछा जर्मनी के लोगों से कि तुम्हें पता है तुम क्यों युद्ध हारे? बोले हाँ बताओ। बोले तुम्हारे देश में यानी जर्मनी में ही, hitler जर्मनी का ही था, अपने लोगों को भड़का रहा था, तुम्हें पता है तुम युद्ध क्यों हारे? क्योंकि अपने इस देश में यहूदी नाम के जो ये लोग हैं, जो सो कॉल्ड बुद्धिजीवी हैं, बड़े बड़े पदों पर बैठे हुए हैं, इन लोगों ने युद्ध में अपना साथ नहीं दिया और ऐसी स्थिति में इन्होंने अपोजिशन का साथ दिया, रह अपने देश में रहे थे। जनता में एकदम उबाल आ गया, जर्मन जो लोग हैं उनमें एकदम उबाल आ गया। hitler की बातों में उनको ऐसा उबाल नजर आया कि hitler अगर यह कह दे कि सारे नाजियों को मिटा दो तो मिटा देंगे, और हुआ भी यही साथियों। hitler ने अपने देश में रहने वाले नाजियों के खिलाफ, यहूदियों के खिलाफ जबरदस्त तरीके से अत्याचार किए। अत्याचार का अर्थ आप इससे लगा सकते हैं कि जब hitler सत्ता में आया तो उसने अपने देश में से यहूदियों को, नाजी यहूदियों को ढूंढ ढूंढ करके ढूंढ ढूंढ करके, नाजी माफी चाह रहा हूं hitler था, और यहूदियों को ढूंढ ढूंढ करके, जूइश जिसको कहते हैं, मैं बार बार नाजी शब्द बोल दे रहा हूं, जूइश जो थे यानी कि जो यहूदी थे, इनको ढूंढ ढूंढ करके मारना शुरू किया। हालात इस तरह पैदा कर दिए गए कि जहां तहां यहूदी दिखाई देता, जूइश बंदा दिखाई देता, वहां पर hitler जो नाजी था वो उनको मारने का आदेश दे देता। जब मारने के साधन कम पड़ने लगते तो उन्हें एक कमरे में ठूंस करके वहां ऐसी गैस छिड़का देता जिसे सूंघ करके लोग मर जाएं। हजारों की संख्या में लोगों को पकड़ पकड़ कर मारा गया। यह घटना मैं क्यों सुना रहा हूं, क्योंकि अगला जो क्वेश्चन है ना वो इससे यूं की यूं जुड़ा हुआ है। तो जो सेकंड क्वेश्चन में लोग ज्वाइन करेंगे उन्हें फर्स्ट क्वेश्चन जरूर देख लेना चाहिए। अब क्या था, अब यह था कि साहब ये जो घटना थी इसने hitler को लोगों का मसीहा बना दिया। कहते हैं कि इस दुनिया में सबसे बड़ा अगर किसी के प्रति प्यार रहा है जनता में, लोगों को एकदम मोह लेने वाला, लोगों के दिल पर छा जाने वाला अगर कोई राजा रहा है या कोई तानाशाह रहा है तो उसका नाम hitler था। उसकी बातें इतनी करिश्माई हुआ करती थी कि उसकी बातें सुनकर के लोग उसके मोहपाश में बंध जाते थे। hitler का प्रभाव चल रहा था और जर्मन ने अपने इस 20 साल के अंतराल में इतनी मेहनत करी कि कर्जा चुकाया सो चुकाया और दोबारा युद्ध लड़ने के लिए खड़े हो गए।
दोबारा युद्ध लड़ने के लिए जब खड़े हुए तो जर्मनी की बगल में एक देश था जिसका नाम था इटली, और वहां पर शासक हुआ करता था मुसोलिनी। मुसोलिनी hitler के नाजिज्म से इतना प्रभावित हुआ कि उसने कहा कि मैं तुम्हारे साथ हूं और युद्ध लड़ने चलूंगा। जर्मनी, इटली और नाजी, मतलब जर्मनी तो हो गया नाजी और इटली हो गया फांसी। नाजिज्म और फासिज्म वाले दो बड़े राष्ट्र नेता कौन कौन? इटली और जर्मनी। साथ में मिल गए जापान के। जापान जो कि उन दिनों एशिया की सबसे बड़ी ताकत बन चुका था। इन तीनों देशों ने मिलकर के उधम मचा दिया भाई साहब। उधम कैसा मचाया? बोले जो सेकंड world war होगा इसमें प्रथम विश्व युद्ध का सारा बदला लिया जाएगा, करारा बदला लिया जाएगा। और उस करारे बदले में क्या हुआ तो आप एक बार के लिए इस वाली न्यूज को देखने से पूर्व इस चीज को देखें। साथियों, दो टीम बन गई। एक टीम हो गई जिन्हें कहा गया एक्सिस, धुरी राष्ट्र, जिसमें शामिल हुए जर्मनी से hitler, इटली से मुसोलिनी और इधर से सेना का नेतृत्व जो है वो जापानी सेना कर रही थी। इन तीनों देश ने भाई साहब नाको चने चबवा दिए। किस किस के? ब्रिटेन के, फ्रांस के, चीन के, अमेरिका के। इनकी हालत खराब कर दी। छह साल तक युद्ध चला। आज जो आप युद्ध देख रहे हैं कि रशिया और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, ये रशिया और यूक्रेन का युद्ध सुनने के लिए आप लोगों को दो तीन महीने का युद्ध लग रहा होगा। आपको लग रहा होगा कि यह युद्ध समाप्त क्यों नहीं हुआ है। और आपको मालूम होगा कि रशियन टेलीविजन पर एक न्यूज प्रसारित हुई थी जो मैंने आपको पढ़ाई भी है और वो आपके इस सेशन में भी रखी है, जिसमें कि रशियंस ने यह कहा है या रशियन टीवी में यह अनाउंस हुआ है कि तीसरा विश्व युद्ध शुरू हो चुका है। यानी कि एक प्रकार से युद्ध लंबे लंबे चलते थे उस समय, और उसी को ध्यान में रखते हुए रशियन टीवी ने हाल ही में एक अनाउंसमेंट किया था कि तीसरा विश्व युद्ध शुरू हो चुका है। मैं उस पर नहीं जा रहा हूं, अभी सेकंड पर ही रुकता हूं। तो सेकंड world war के दौरान जर्मनी ने इन देशों से अपना सारा बदला लेने के लिए आक्रमण बोल दिया। इटली साथ में हो लिया कि मैं भी लड़ूंगा तुम्हारे साथ साथ। भाई साहब, जर्मनी ने छह साल के इस युद्ध में मोर्चे को एकदम बदलने की हालत कर दी। विश्व इतिहास को पढ़ाने वाले और पढ़ने वाले लोग कहते हैं कि अगर दो तीन साल शुरुआत के देखे जाएं तो ऐसा लगता है कि जर्मनी सेकंड world war तो जीत ही जाता, या यूं समझिए कि जर्मनी, जापान और इटली जीत ही जाता। ये तो बदकिस्मती से अमेरिका ने दो गलतियां कहते हैं, बड़ी गलतियां।
अमेरिका ने जापान के ऊपर एक बिना बताए न्यूक्लियर बम फोड़ दिया, किसी को पता ही नहीं था कि ऐसी भी कोई शक्ति होती है। और दूसरा, जर्मनी का hitler अपनी सेना को लेकर के एक अनप्रिडिक्टेबल जगह पर लड़ाई लड़ने चला गया। कहां चला गया? यूएसएसआर चला गया। सोवियत रूस से लड़ने के लिए यूरोप को क्रॉस करते हुए ऊपर के जो जर्मन यूएसएसआर का जो यूरोपियन हिस्सा है वहां चला गया। वहां कहते हैं कि hitler को वहां के क्लाइमेट का अंदाजा नहीं था, वहां इतनी सर्दी पड़ेगी, इतने ज्यादा मतलब तरीके से वहां रुकना पड़ेगा, इसका अंदाजा नहीं था, जिस चलते सोवियत रूस के फ्रंट पर जर्मनी हारा। और इसी हार के कारण अभी जो 9 मई आ रहा है, इस 9 मई को सोवियत रूस अपना विक्ट्री डे मनाता है, क्योंकि उन्होंने जर्मनी को हराया था। और उधर हिरोशिमा और नागासाकी पर अमेरिका ने बम गिरा दिए थे। तो इन तीनों देशों के अंदर जो स्थिति थी, अब इसमें इटली की कहानी क्या है, क्योंकि मुद्दा तो आज का इटली है, तो फिर इटली का क्या कहानी है, अब वो सुनिएगा। इटली की कहानी यह है जनाब कि इटली शुरुआत के समय में जब मुसोलिनी हुआ करता था, तब वो जर्मनी के साथ साथ युद्ध लड़ रहा था ब्रिटेन के खिलाफ, फ्रांस के खिलाफ, अमेरिका के खिलाफ, है ना। लेकिन इटली जो है ना वो पलटीबाज निकला। आधा युद्ध तो लड़ा जर्मनी की तरफ से, और जब देखा कि मामला कमजोर पड़ रहा है, अपोजिशन इकट्ठा होता जा रहा है, तब जनाब ये पासा पलट करके दूसरी तरफ से बैटिंग करने लग गया। किसकी तरफ से? दूसरे राष्ट्रों की तरफ से, जिन्हें अलाइड कंट्री कहते हैं, उनकी तरफ से। एक्सिस राष्ट्र का साथ छोड़ दिया अंत में। हालांकि इसकी इस प्रकार की जो दल बदलू नेचर थी, इसके कारण इटली को विश्व इतिहास में बहुत भला बुरा कहा जाता है। इटली की रेस्पेक्ट नहीं है। देखिए, जर्मन्स युद्ध में हारे, लेकिन फिर भी जर्मन्स को लोग आज भी लड़ाका नेचर का मानते हैं। ये मानते हैं कि यार ये लोग थोड़े अलग ही प्रकार के होते हैं, जिद्दी प्रकार के, है ना, मतलब ज्यादा सभ्य प्रकार के नहीं है, ये अपने ही प्रकार के उल्टे सीधे प्रकार के जुझारू लोग होते हैं। इटालियंस के बारे में कहते हैं फर्जी लोग हैं ये, जिसके साथ युद्ध लड़ना शुरू किए उसके साथ साथ आधे रास्ते में जाके पलट गए। अच्छा, युद्ध में पलटी मार करके इटली उस तरफ बैठ गया जो जीतने वाला था। अच्छा, अब क्या था कि जब जीत करके राष्ट्र निकल कर आए तो जीतने वाले देश क्या किया करते थे कि वो हारने वाले देश के ऊपर बहुत सारी पाबंदी लगाते थे। कहते थे कि तुम्हारी कोयले की खान हमें दे दो, तुम्हारी लोहे की खान हमें दे दो, तुम्हारे वहां वहां पर जो आइलैंड है उनको हम अपने कब्जे में ले लेंगे, तुम्हारा विदेशों में जितना धन पड़ा है ये हम कब्जे में ले लेंगे। इस प्रकार से जर्मनी के ऊपर लाद लाद करके पनिशमेंट दिए गए और कहा कि अब तो तुम हार गए सो हार गए, इसके बाद में अगले सालों तक जब तक तुम जियोगे, आगे बढ़ोगे, तब तक जिस देश का जितना नुकसान हुआ है उसको तुम चुकाओगे, इस संधि पर साइन करो। इस प्रकार से संधियों पर साइन किया जाता था, ठीक है ना। तो अब साहब क्या हुआ कि ये जो सारी बातें निकल करके आई, इटली को लगा कि उसे सम्मान मिल गया है। सम्मान कैसा?
जर्मनी के खिलाफ अब वो विजित राष्ट्रों के साथ उठना बैठना शुरू हो गया है। विजित राष्ट्रों के साथ उठते बैठते इटली को जीतने वाले देशों ने इज्जत नहीं दी, बहुत ही बुरे बुरे स्थान दिए जीतने के बाद, जो कि मायने नहीं रखते थे। लेकिन चूंकि जर्मनी ने बदले की कार्रवाई में इटली के भी कई लोगों को मार दिया, भाई जब जर्मनी का hitler जो है उसको लगा कि इटली हमसे पासा पलट के दूसरे की गोदी में बैठ गया है, तो वो इन पर भी अटैक बोल दिया। इटालियंस भी मारे गए। आज जो चर्चा हो रही है वो मरे हुए इटालियंस पर ही हो रही है। इटली के लगभग 244 इटाली नागरिक एक शहर से मारे गए थे। अब चूंकि मरे थे और इटली अब विजित राष्ट्रों के साथ था, तो इसका मतलब यह निकला कि विजेता राष्ट्रों के कारण उसे जर्मनी से युद्ध हारने का कंपनसेशन लेना होगा। भाई ऑब्वियस सी बात है, जर्मनी हारा है तो उसे इटली को पैसे चुकाने पड़ेंगे कि भाई साहब आपके नागरिक मारे, हमसे गलती हो गई, ये पैसे ले लो। ये होता था, आज तक जर्मनी ने पैसे चुकाए हैं, अब तक चुका रहा है कई जगह के पैसे तो, ठीक है। जर्मनी ने इटली के नागरिकों के भी पैसे 2012 तक चुकाए हैं। ये तो 2012 में अंतरराष्ट्रीय कोर्ट ने एक फैसला दिया और कहा कि Germany already billions of dollar चुका चुका है इटली को, तो अब यहां से आगे वाले समय पर जर्मनी से और पैसा ना वसूला जाए। यानी एक प्रकार से इंटरनेशनल कोर्ट ने जर्मनी को 2012 में राहत दे दी। आज क्या मुद्दा है, है ना, पूरी बैकग्राउंड तो काफी भयानक बन गया। आज मुद्दा यह है कि इटली उस 2012 वाले निर्णय को मानने के लिए तैयार नहीं है और वो एक ऐसा फैसला सुनाने जा रहा है 25 मई को, जिस फैसले के बाद जर्मनी को फिर से कंपनसेशन देना पड़ेगा इटली को। ऐसी स्थिति में जर्मनी पहले ही इटली को पकड़ा और इंटरनेशनल कोर्ट लेके चल दिया, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय लेके पहुंच गया और कहा सर ये वही वाला इटली है जिसको 2012 में आपने कहा था कि तुमको पैसा नहीं मांगना है, सर ये पैसे मांग रहा है। अब क्या हो रहा है, इंटरनेशनल कोर्ट में फ्राइडे के दिन यानी आज के दिन इस बात पर सुनवाई होनी थी, दिन थोड़ा पीछे चल रहा है, जो भी निर्णय आएगा वो बता दिया जाएगा। ऐसी स्थिति में इटली का मुद्दा आपको समझ में आ गया होगा। इटली की कोर्ट ने यहां तक कहा है कि 25 तारीख को अगर जर्मनी ने हमारे इस नागरिक को जो कि युद्ध पीड़ित है इसे अगर रकम नहीं चुकाई तो जर्मनी के जो ऑफिसेज हैं रोम के अंदर बने हुए यानी इटली के अंदर बने हुए, उनको जब्त कर लिया जाए, उनकी कुर्की कर दी जाए।
कहानी इंटरेस्टिंग लगी हो तो एक बार के लिए सेशन को जल्दी से लाइक एंड शेयर कर दो और थम्स अप करके मुझे बता दो कि हाँ सर कहानी समझ में आ गई। मेरे प्यारे साथी कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे बता रहे हैं, आकाश ने भी बताया कि सर हमारा आरएनए अब आज तक न्यूज चैनल ने भी अपने यहां पर इसी नाम से, रियल न्यूज एंड एनालिसिस के नाम से एक नया प्रोग्राम लॉन्च कर दिया है। भाई मैंने मेरी टीम को बोला है, Unacademy को बोला है कि साहब इस बात की कंप्लेंट करो, आज तक को बताओ कि ऐसा ना करे। बाकी देखते हैं आगे कौन जीतता है। हमारा रियल न्यूज एंड एनालिसिस ये गर्व की बात है कि हमने इतनी मेहनत से जिस शब्द को इतना लाइमलाइट में लेके आए आपके प्यार और उसकी वजह से, वो न्यूज चैनल्स को भी समझ में आ गया और वो उस नाम को कॉपी करके अपने साथ लेकर चले गए। ठीक है, एनीवे हमने कहा है अपनी कंपनी से कि वो इस पर कार्रवाई करे, अपनी तरफ से जो भी रिक्वेस्ट लेटर वगैरह भेजने हैं वो भेजे, अगर ऐसा हो तो उनके यहां पर उस प्रोग्राम का नाम बदल दिया जाएगा। ठीक है, बोला तो गया है, बाकी सब देखते हैं आगे क्या होता है। जो भी कहानी मैंने बताई वो सारी आपको यहां लिखित में दे दी है, जिनको भी पढ़ना हो पढ़ ले। मैंने सारी कहानियों का सार आपको एक ही लाइन में सुना दिया है। मजा आ गया। कोड है Ankit टेन, जिसका यूज करके आप Unacademy पर टेन परसेंट डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं ऑन ऑन Unacademy सब्सक्रिप्शंस। कंटेंट की पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल ankit avasthi sir पर मिल जाएगी, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। यूपीएससी कैटेगरी के अंदर वर्तमान में जो कोर्सेज चल रहे हैं आप उन्हें प्राप्त कर सकते हैं। बारह महीने के साथ तीन महीने का एक्सटेंशन दिया जा रहा है, अट्ठारह महीने के साथ तीन महीने का, चौबीस महीने के साथ छह महीने का एक्सटेंशन दिया जा रहा है, आप उसे प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, उम्मीद है कि आप सभी साथियों को आज का सेशन पसंद आया होगा। यदि आप एसएससी कैटेगरी के अंदर हमारे साथ जुड़कर पढ़ना चाहते हैं, use my referral code Ankit ten to avail ten percent discount on SSC category as well. Economics चल रही है, वहां पे पढ़ सकते हैं। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें। धन्यवाद।